दोस्तो इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि हम लोग Flipkart एकाउंट कैसे बना सकते हैं Flipkart पर अपना नया एकाउंट कैसे क्रियेट कर सकते हैं तो आई ये सीखते हैं सबसे पहले दोस्तो आपको ये Flipkart अप्लिकेशन Play Store से जा करके इंस्टॉल कर लेना है इस्टॉल करने के बाद इसे Open करना है Open करते ही दोस्तो देखिए यहाँ पर Sign Up करने का आ गया और यहाँ पर Number Fill Up करने का एक कॉलम भी खुल के आ गया है तो हम लोगों को यहाँ पर अपना Number Fill Up कर देना है ये देखिए मैंने अपना Number Fill Up कर दिया फिल अप करने के बाद दोस्तों यह जो बटन है साइन अप का इस पर आपको क्लिक कर देना है यह देखिए दोस्तों एक कोड जाएगा उस नमबर पर जो नमबर अभी आपने फिल अप किया जिस नमबर से आप फिलिपकाड अकाउंट बनाना चाहते हैं तो वो नमबर अगर उसी स्माटफोन में लगा हुआ रहेगा जिस स्माटफोन में आप फिलिपकाड का एकाउंट बना रहे हैं अगर किसी दूसरे smartphone में वो number लगा हुआ है तो यहाँ पर देखिए blue color का एक लिखा हुआ रहा है इंटर code manually इस पर आपको click कर देना है click करने के बाद दूसरे smartphone में जा करके जिस smartphone में वो वाला number लगा हुआ है उसमें एक message आया होगा जिसमें कि 6 अंक का code होगा वो यहाँ पर fill up कर देना है यह देखिए दोस्तो fill up करते ही automatically यह नया password set करने का एक column खुल के आ गया तो यहाँ पर जो भी आप अपना password set करना चाहते हैं वो यहाँ पर fill up कर सकते हैं fill up करने के बाद दोस्तो यहाँ पर done पर click कर देना है account created हमारा account बन गया दोस्तो तो दोस्तो आपको पता कैसे चलेगा कि आपका account create हुआ कि या नहीं या फिर login हुआ है या फिर नहीं login हुआ है automatically ऐसा ही flip card खुल गया तो उसके लिए दोस्तो आपको देखे यांपे three lines दिख रहे है इस पर आपको click कर देना है click करने के बाद यहां my account का एक option है इस पर आपको klik करना है इस पर click करने के दोस्तो देखे यांपे दिखा रहा है आपका number जिस नंबर से आप अपना flip card account बनाये है तो दोस्तो यहां यह जो pencil का बटन दिख रहा है इसपे क्लिक करके आप और भी कुछ edit कर सकते हैं जैसे अपने नाम फिल अप कर सकते हैं male female ऐसा कुछ सारा कुछ profile set कर सकते हैं तो इस तरह से आप अपना Flipcut account बना सकते हैं दोस्तो तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप हमने चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी खराब लगा दोस्तों तो आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट कीजे ताकि हम अगले वीडियो में सुधार ला सके